To be successful in the world अगर मन तिर्चा है तो मन का उप्योग करने के आपकी क्षम तक काफी कम हो जाईगी दूसरा आयाम आपकी उर्जा से जुड़ा हुआ है आपको मानसिक और अंतरिक दोनों तरीकों से उल्लास पून होना चाहिए जब आपकी भीतरी उर्जाएं उल्लास से भरी होंगी तो आप सफलता की राह में दिन बदेन आने वाली अनेक बाधाओं को आसानी से पार कर सकेंगे अगर ये दोनों आयाम जाग जाते हैं आपके मन और शरीर में कि आप संभाव में हैं और उल्लास पून है तो कामयाभी आपको कहीं ज्यादा आसानी से मिलेगी लेकिन इसके अलावा सफल होने के लिए आपको सही परक, प्रेणा और इमानदारी की जरूरत होगी परक्यानी, आप अपने आसपास के जीवन पर इस तरह से गौर करते हैं कि आप किसी ऐसी चीज को देख पाते हैं जो दूसरे लोग नहीं देख सकते दूसरा आयाम ये है कि आपको हमेशा प्रेरित रहना होगा, ये बहुत एहमियत रखता है आप किस उदेश्चे से यह काम कर रहे हैं, चीजों के बड़े आयाम को देखना या उस योगदान को देखना जो आप कर रहे हैं, इस दुनिया में हर इंसान जो भी काम कर रहा है वो किसी न किसी तरह से इस संसार के किसी न किसी पहलू में अपना योगदान दे रहा है आप जो भी काम कर रहे हैं उससे किसी न किसी व्यक्ति को फायदा हो रहा है तो अपने योगदान के प्रती जागरूक रहने से आपकी प्रेणना हमेशा बनी रहेगी और इमानदारी बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आप इस दुनिया में काम करना चाहते हैं तो रोजमर्रा के जीवन में काम करते हुए आप आस-पास के लोगों के बीच कितना भरोसा कायम कर पाते हैं उसी से तय होगा कि आपका रोज मर्रा का प्रयास कितना आसान या मुश्किल होगा अगर आप सी भरोसे का माहौल होगा तो आपकी काम करने की क्षमता जबर्दस तरीके से बढ़ेगी क्योंकि तब सभी आपके लिए सहायक होंगे और आपके रास्ते में रोडे नहीं अटकाएंगे